कोरोना काल में लॉकडाउन के चलते मंदिर के पंडित पुजारियों के सामने बड़ा संकट खड़ा हो गया है ऐसे में बीजेपी विधायक रामेशर शर्मा ने भोपाल के बैरागड इलाके में पंडित पुजारियों को राशन सामगरी वित्रित की है संत हिदाराम नकर दशहरा मैदान पर हुजूर विधायक रामेशर शर्मा ने ब्रामण पंडित पुजारियों को राशन सामगरी के पैकेट वित्रित किये सौ से अधिक लोगों को ये सामगरी उपलब दिकराई गई क्योंकि इन पंडित और ब्रामणों के लॉगडाउन के दौरान मंदिर बंद पड़ हुए हैं और इन पंडितों को जीवी का चलाने में परिशानी का सामना करना पड़ रहा है लोगडाउन के दोरान लगबक तीन महीने से साड़े तीन महीने से निरंतर सारे मंदरों की पूजा पार्ट बंद है पिछली नवरात्री से भी कोई पूजा पार्ट और यह नहीं हुआ और कुछ जगे की इस्तिति ऐसी है कि जो हमारे बेप्रेय पूजारी अर्चक लोग वहां पूजा करते हैं उनके परिवार का संचालन भी मुश्किल हो रहा है भगवान को भोग भी आना मुश्किल हो रहा है और इस दिश्टी से हमने कोशिश किये कि इस तरह का उन तक कुछ न कुछ पूजा की सामगरी पहुची जाए कुछ प्रसाद की सामगरी पहुची जाए तो यह आज भी है माननी मोदी जी की तरफ से प्रतन है कि कोई भूका ना रहे माननी मुक्मंत्री जी की तरफ से ये निर्देश है कि वही सब की चिंता करना है और इसलिए आज ये बाटा गया है और नरेन सिंग जी का जनम दिन भी है तो वो भी एक उपलक्ष है वेरागड थाने में भी आज आज आपने सेनिटाइजर मशिन दख रहे हैं क्योंकि पुलिस के अरिकारी दिन रात मेहनत कर रहे हैं और इस समय उनको सेनिटाइज होना जरूरी है और उनको मास्क लगाना जरूरी है वो तुरंत जा रहा है आपरादियों को भी पकड़ना पड़ रहा है जो बीमार है उन तक भी उनको लेके उनको भी अस्पताल से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पकड़न्डियों से सड़कों ता गाउं से शहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राजडीती से कूट मीती ता दखन न्यूज आपके हत्व आप देख रहे हैं दखन न्यूज